Hello students, today we will start class 12th biology chapter 6 molecular basis of inheritance, है ना। सो, स्टूडेंट्स, अपन ने लास्ट पार्ट में देखा था डीएनए रेप्लिकेशन में एंजाइम्स का रोल, uh, जो डिफरेंट टाइप ऑफ एंजाइम्स हैं उनके अपन ने यहाँ पर जितने भी फंक्शन थे उनका जो रोल था वो अपन ने यहाँ पर डिस्कस किया था। उसमें मैंने आपको बताया था DNA polymerase, helicase, topoisomerase, phosphorylase, primase और डीएनए लाइगेज, इन सबको अपन ने डिस्कस कर लिया था। अब अपन देखेंगे यहाँ पर आज mechanism of replication. Mechanism next point है अपना कि अब जो रेप्लिकेशन का मैकेनिज्म है वो इन एंजाइम की हेल्प से कैसे होता है, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ रेप्लिकेशन। ओके, तो आई थिंक लास्ट पार्ट में जो मैंने आपको एंजाइम्स जितने भी डिस्कस किए थे ये सब आपको ऑलरेडी अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। अब अपन ने देखा था कि रेट ऑफ रेप्लिकेशन क्या होता है, तो रेट ऑफ रेप्लिकेशन देखें अपन तो 2000 बेस पेयर पर स्टैंड में होता है। जो ई कोलाई बैक्टीरिया होता है ना, अपन बार बार इसका डिस्कस कर रहे हैं, इसमें 4.6 into ten to the power six base pair जो है, और रेप्लिकेशन कंप्लीट होता है कितने मिनट में, 38 मिनट में कंप्लीट हो जाता है। अपन ने पढ़ा था ना उसमें 20 मिनट्स में हो जाता है, कई जगह अपने को 36 भी मिलता है, सॉरी 18 भी मिलता है, है ना। तो एक चीज़ मैंने आपको शायद फर्स्ट पार्ट में ही बताई होगी, सेंट्रल डॉगमा। सेंट्रल डॉगमा अपन ने पढ़ा था, उसमें देखा था डीएनए रेप्लिकेशन इस तरह से लिखा हुआ था ना यहाँ पर रेप्लिकेशन। तो ये क्या है, रेप्लिकेशन मीन्स डीएनए अपनी ही जो एग्जैक्ट कार्बन कॉपी बनाता है, अपनी ही कार्बन कॉपी को बनाना का प्रोसेस कहलाता है क्या, रेप्लिकेशन। अब अपन ने इसमें देखा था फिर कि डीएनए ट्रांसक्रिप्शन करता है तब क्या होता है, मतलब आरएनए बनाता है, सॉरी, तो आरएनए बना रहा है, इट मीन्स ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस हो रहा है। और जब ट्रांसलेशन करता है डीएनए, इट मीन्स प्रोटीन बनाता है, तो उस टाइम पर अपन उस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसलेशन। शॉर्ट में लिख रही हूँ मैं यहाँ पर ट्रांसलेशन, ठीक है, प्रोटीन बनाना, मतलब डीएनए से पहले ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस होगा तो आरएनए बनेगा, और आरएनए फिर ट्रांसलेशन का प्रोसेस करके प्रोटीन में कन्वर्ट, प्रोटीन बनाता है। और इन सब प्रोसेस के लिए अपन ने इतना प्रोसेस क्यों लिखा, इन सब चीज़ों के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, तभी तो ये प्रोसेस चलेगा। भूखे पेट तो कोई काम होता नहीं है, अपन भी तभी काम करेंगे जब अपने पास एनर्जी होगी। और अपने को एनर्जी कहाँ से मिलेगी, है ना, कहाँ से मिलेगी अपने को? फूड से। ऐसे ही इन सब प्रोसेस के लिए जो एनर्जी रिक्वायरिंग होती है वो मिलती है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड से। ठीक है, इस वर्ड को मैं अभी आपको क्लियर करूंगी, बस मैंने बता दिया है आपको यहाँ पर, ये चीज़ ध्यान रखना अब आप लोग, है ना, अभी आएगा ये सब आगे चलकर। तो मैकेनिज्म ऑफ डीएनए में अपन देखें, सॉरी रेप्लिकेशन में अपन देखें कि as we know DNA is a double helical structure. अपने को मालूम है बहुत अच्छे से कि डीएनए क्या है, एक डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, लाइक this अपन ने यहाँ पर बना रखा है, ये मैंने यहाँ इतना बड़ा डीएनए बना रखा है और यहाँ पर भी अपन उसको अच्छे से देख सकते हैं। ठीक है, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है और कहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ पर थ्री और ये जा रहा है ये अपना ये वाला स्टैंड, तो इसको अपन ने यहाँ लिख दिया फाइव, और यदि यहाँ पर फाइव है तो यहाँ आएगा थ्री एंड, ये मतलब एंटी पैरेलल होते हैं बोथ स्टैंड। ठीक है, मैंने आपको बता दिया था कि जो है यूकेरियोटिक सेल में जो डीएनए होता है वो लीनियर शेप में होता है इस तरह से, और प्रोकैरियोटिक सेल में ये ऑलवेज सर्कुलर शेप में होता है इस तरह से। ठीक है, है ना, डबल हेलिकल जो स्ट्रक्चर होता है प्रोकैरियोटिक सेल में तो सर्कुलर में होता है और यूकेरियोटिक सेल में कैसा होता है, कैसा होता है, लीनियर शेप में होता है। ठीक है, एज I से दैट कि DNA is a double helical structure, so for the replication question है कि अपन देखें कि क्वेश्चन is DNA में रेप्लिकेशन कहाँ से स्टार्ट होता है। अब मैं कह दूं आप तो डीएल डीएनए का मैंने ये स्टैंड दे दिए दोनों आपको, आप रेप्लिकेशन कहाँ से करोगे, कहाँ से स्टार्ट होता है? तो डीएनए में replication is begin from the O R I site. एक ओ आर आई साइट होती है डीएनए में, ओ आर आई साइट होती है, इस साइट से ही ऑलवेज डीएनए का रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। अब what is O R I site, ये तो नाम ही अपन ने पहली बार सुना है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Origin of replication initiation site. मतलब जो डीएनए का जो मतलब रेप्लिकेशन हो रहा है, मतलब स्टार्ट हो रहा है, उस साइट को अपन बोलते हैं ओ आर आई साइट। अब फिर क्वेश्चन आ जाता है, how many O R I sites on in DNA, कितनी साइट होती है ऐसी डीएनए पर? भाई हमें भी तो पता हो कहाँ पर है, इधर है, इधर है, इधर है, लीनियर है तो इधर है, इधर है, इधर है, कहाँ होगी? तो we know already that कि जो प्रोकैरियोटिक सेल होती हैं उसमें ओनली वन साइट प्रेजेंट होती है, वाइल जो यूकेरियोटिक सेल होती हैं, सो जो उनमें जो डीएनए प्रेजेंट होता है उनमें one more than one site present होती हैं। कौन सी? O R I site. एक बार और बोल देती हूँ, ये क्वेश्चन आपको कई बार आ भी जाता है कि how many site O R I sites present in the DNA, तो आप क्या बोलेंगे, या तो आपको स्पेसिफिक उससे आएगा कि प्रोकैरियोटिक सेल के डीएनए में कितनी O R I site present होती हैं, तो आप लिखेंगे only one O R I site present होती है प्रोकैरियोटिक सेल में। यूकैरियोटिक सेल में जो ओ आर आई साइट होती हैं वो होती हैं मोर देन वन। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, fruit fly, fruit fly, fruit fly में थर्टी फाइव, अ, जो है, अ, हंड्रेड साइट प्रेजेंट होती हैं ओ आर आई। अब देखिए आप यहीं पर छोटा सा है ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर, अपन बार बार पढ़कर आए हैं चैप्टर फिफ्थ में भी, है ना, और ये बहुत इंपॉर्टेंट बर्ड है अपने लिए। ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर में जो ओ आर आई साइट होती है, फ्रूट फ्लाई इसका लोकल नेम होता है, तो उसमें, अ, thirty five hundred something approx O R I site present होती हैं डीएनए में, ठीक है। अब ये तो अपनी बात हो गई यहाँ पर। अब आता है कि why O R I site is required for replication, क्यों रेप्लिकेशन के लिए ओ आर आई साइट अपने लिए रिक्वायर्ड है? तो because O R I site are the, uh, sites which have, uh, certain specific autonomic replication sequence, A R S जिसको अपन शॉर्ट में बोलते हैं। Means here certain specialised sequence present होता है are there which have the capacity of replicate automatically. मतलब एक ऐसी साइट होती है, मैं इसी लैंग्वेज में समझा देती हूँ अब आपको, कि इस पर मतलब ये स्पेसिफिक साइट होती है जहाँ पर ऐसा सीक्वेंस, अ, प्रेजेंट होता है, अ, रेप्लिकेशन के लिए कि इजीली रेप्लिकेशन हो जाता है उस सीक्वेंस पर, है ना, ऑटोमेटिकली रेप्लिकेशन रेप्लिकेट होने लगता है डीएनए। सो स्टूडेंट्स, प्रोकैरियोटिक सेल में जो ए आर एस है ओनली वन साइड प्रेजेंट होती है। क्यों? क्योंकि ओ आर आई की वन साइड प्रेजेंट होती है, बट यूकैरियोटिक सेल में मोर देन वन प्रेजेंट होती है। Reason is that because eukaryotic cell में ओ आर आई साइट भी मोर देन वन प्रेजेंट होती हैं, इसीलिए ए आर एस भी, ए आर एस मीन्स मैंने क्या बोला, auto sorry autonomic replication sequence. Autonomic यहाँ मैं लिख ही देती हूँ यदि आपको वर्ड समझ में नहीं आ रहा हो तो, ऑटोनोमिक रेप्लिकेशन सीक्वेंस, है ना। ये किस पर डिपेंड करता है? ओ आर आई साइट के नंबर पर ही इसका नंबर डिपेंड करता है। सीधी सी बात ये है, प्रोकैरियोटिक सेल में O R I site one present होती है, इसीलिए ए आर एस भी ओनली वन ही प्रेजेंट होता है। अब यूकैरियोटिक सेल में मोर देन वन प्रेजेंट होता है, इसलिए ए आर एस भी मोर देन वन प्रेजेंट होता है वहाँ पर, ठीक है। ये चीज़ अपन ने यहाँ पर समझ ली। अब एक चीज़ और है, ओ आर आई साइट में कितने बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं, मतलब अपन ने एक O R I site fix कर ली कि अपने को यहाँ से रेप्लिकेशन कराना है, उसमें कितने बेस पेयर होंगे प्रेजेंट। तो DNA is a double helical structure, we know that, और डीएनए अनवाइंड होना स्टार्ट करता है। अब अनवाइंड होना स्टार्ट करता है तो सबसे पहले रेप्लिकेशन में जो है एंड क्या कहें अपन, सबसे पहले replication and enzyme is helicase जो है वो एच बॉन्ड को ब्रेक करना स्टार्ट कर देता है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में बताया था, यहाँ पर और अब क्लियर करते जाएँगे इन चीज़ों को। वहाँ तो अपन ने सिर्फ फंक्शंस देखे थे ओनली वन लाइन में, अब अपन यहाँ पर देखेंगे जैसे ये डीएनए है, है ना, ठीक है, ये अपना डीएनए है, ये इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं। ये जो बॉन्ड्स हैं इन बॉन्ड्स को क्या करता है ये जो डीएनए है, सॉरी जो हेलिकेज एंजाइम है वो इन डीएनए को क्या करता है, धीरे धीरे ब्रेक डाउन करने लगता है। यहाँ पर जो हेलिकेज एंजाइम अपन ने यहाँ पर प्रेजेंट है, ये सबसे पहले क्या करेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक डाउन करेगा। हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक डाउन करेगा, मुझे यहाँ लिखने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ मैंने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है। हाइड्रोजन बॉन्ड को सबसे पहले हेलिकेज एंजाइम यहाँ पर आएगा और हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक डाउन कर देगा, ठीक है। अनवाइंड होना स्टार्ट हो जाता है डीएनए। सबसे पहले रेप्लिकेशन जो है <clears throat> अनवाइंड होना स्टार्ट हो गया। तो अब यहाँ पर टेंशन रिलीज एंजाइम भी चाहिए अपने को, अपन ने पढ़ा था ना कि जो टोपोमरेज एंजाइम है जो डीएनए कॉइल हो जाता है उसको अगेन जो है जो है स्टॉप करने में हेल्प करता है, ठीक है। अब यहाँ मैंने कहा कि इसने तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़, तोड़ दिया, ब्रेक डाउन कर दिया, लेकिन ये वापस से यहाँ पर इसका नेचर है डीएनए का कॉइलिंग करना, तो ये वापस से इसमें टेंशन आ गया। तो इस टेंशन को रिलीज करने के लिए यहाँ पर एक एंजाइम होता है, कौन सा, टोपोआइसोमरेज, टोपोआइसोमरेज एंजाइम, ये आप शॉर्ट में लिख रही हूँ मैं। ये एंजाइम इन इस डीएनए को वापस से कॉइल्ड नहीं होने देते, जिससे ये सीधा हो जाता है, ऐसा वापस से कॉइल नहीं होगा, मतलब टेंशन रिलीज कर देगा ये इसकी। अब सिंगल स्ट्रैंड डीएनए में जो है यहाँ उसने सीधा तो कर दिया। अब सिंगल स्टैंडिंग जो स्टेबलाइजिंग प्रोटीन है, यहाँ मैं नाम लिख ही देती हूँ सिंगल, क्योंकि ये नेम थोड़े से कंपलसरी हैं अपने लिए, स्टैंडिंग stabilizing stabilizing protein, जिसको मैंने शॉर्ट में ऊपर लिख रखा है S S S P, S S S P, ठीक है ना। ये एस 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 पी, ये जो प्रोटीन है ये क्या करता है, इस सिंगल स्ट्रैंड डीएनए को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है from digestive enzyme nucleases. Nucleases एक एंजाइम होता है जो देखता है ना, अरे ये तो सिंगल स्ट्रैंड है, है ना, डीएनए, जल्दी से इसको डाइजेस्ट कर लो, खा लो इसको। तो ये क्या करेगा, ये जो यहाँ पर एक एंजाइम अपन प्रोटीन है, ये प्रोटीन यहाँ पर वाइंड होना स्टार्ट हो जाएगा किसके साथ, सिंगल स्ट्रैंड डीएनए के साथ, और सिंगल स्ट्रैंड डीएनए के साथ ये वाइंड हो जाएगा तो इस सिंगल स्ट्रैंड डीएनए को स्टेबिलिटी मिल जाएगी, मतलब ये इसको स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, जिससे क्या करेगा, जो न्यूक्लियेज एंजाइम है वो इस सिंगल स्ट्रैंड डीएनए को डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा, है ना। अब, अ, जो है, ठीक है, ये तो हो गया अपना। अब डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है, it is called replication fork. अब ये फोर्क जैसा बन गया, अपन ने अपने घरों में देखा है ना, फोर्क होता है, फोर्क जैसा यहाँ पर ये स्ट्रक्चर हो गया। इस तरह से अपन देखें ना इसको बाय शेप में, इस तरह से बन गया ना, उल्टा बाय जैसा। तो ये फोर्क जो है रेप्लिकेशन फोर्क, यही वो प्लेस है जहाँ पर रेप्लिकेशन होता है। ये फोर्क जैसा स्ट्रक्चर बन गया और यही एक ऐसा प्लेस है जहाँ पर रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। तो ये अपना क्वेश्चन सॉल्व हो गया यहाँ पर कि रेप्लिकेशन कहाँ होता है, बाय शेप फोर्क स्ट्रक्चर जो होती है, अ, डीएनए की, उस पर ही रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। रे-, अ, जो replication is a wide, uh, bidirectional process, rarely some organisms में यूनिडायरेक्शनल होती है। मतलब जो डीएनए में रेप्लिकेशन हो रहा है मोस्टली ऑर्गेनिजम्स में बाई डायरेक्शनल होता है, बट रेयरली ऐसा होता है कि सम ऑर्गेनिजम्स में यूनिडायरेक्शनल भी होता है, बट मोस्टली सभी में बाई डायरेक्शनल प्रोसेस में ही होता है। ठीक है, अब न्यू जो है DNA polymerase enzyme, now DNA polymerase enzyme which is responsible for the replication. अपने यहाँ पर देखा था, सबसे पहले बात की थी कि जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है, देखो अपन ने सबकी बात कर ली, ठीक है ना, अभी तो रेप्लिकेशन हुआ ही नहीं है ना। अब तो अब आता है रेप्लिकेशन बनाने वाला एंजाइम, मतलब जो रिस्पॉन्सिबल है रेप्लिकेशन करने के लिए, वो कौन सा है, डीएनए पॉलीमरेज। और मैंने आपको बताया भी था कि जो now DNA polymerase enzyme which is responsible for the replication, eukaryotic cell में पॉलीमरेज एंजाइम थ्री टाइप्स के होते हैं, जो मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ मेंशन कर रखे हैं, कर रखे हैं, जो इनमें से, अ, पॉलीमरेज फर्स्ट, पॉलीमरेज सेकंड और पॉलीमरेज थर्ड। तो इनमें से जो पॉलीमरेज थर्ड होता है ये मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर रेप्लिकेशन। उस टाइम भी मैंने बताया था आपको लास्ट, अ, पार्ट में। और ये एंजाइम अपन देखें कि <clears throat> read the parental DNA always in the direction of three to five end. ये भी मैंने बताया था आपको कि जो थ्री टू फाइव एंड वाला होता है उस पर ही ये सबसे पहले रेप्लिकेशन करता है। ठीक है, ये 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 फाइव आएगा, सॉरी इधर मैंने सीक्वेंस गलत लिख दिया है, अब यहाँ पर थ्री आएगा। ठीक है, तो इनका डायरेक्शन मैंने बता दिया था कि जो new strand will form five two two three and, मतलब इस इधर से काउंट किया, मतलब यहाँ से नया स्टैंड बनेगा हमेशा। जब नया स्टैंड बनेगा तो यहाँ पर फाइव एंड आएगा, इसीलिए जब दूसरा स्टैंड यहाँ वा, इस वाले पर बनता है ना तो वो यहाँ से बनना स्टार्ट होता है, क्योंकि यहाँ पर फाइव एंड आएगा इसका। ठीक है, थ्री टू फाइव एंड चलता है ना इसमें, sorry five to three and. ठीक, चलो ये तो अपन ने बात कर ली किसकी। अब यहाँ पर मैंने कहा पेरेंटल डीएनए जो है अपना थ्री टू फाइव एंड है, इस पर भी रीड किया जाता है, बट क्या होता है new strand will form five to three end. ठीक है, अब आता है अपना अनवाइंडेड होकर ये क्या करता है, फोर्क या बाई शेप्स बना लेता है। मैंने अभी आपको बताया था बाई शेप कि ये बाई शेप जैसा बन गया है और फोर्क जैसी यहाँ पर स्ट्रक्चर हो जाती है। ठीक है, ऐसे न्यू स्टैंड बन जाता है। ऐसे मीन्स ये न्यू स्टैंड है क्या होता है, फाइव से ही स्टार्ट होता है ऑलवेज। न्यू स्टैंड क्या होता है, ऑलवेज फाइव से ही स्टार्ट होता है। अपन यहाँ पर लिखते हैं फाइव, ये सीक्वेंस मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया है बाय मिस्टेक, यहाँ पर अपन लिखेंगे इस तरह से और ये आएगा यहाँ फाइव इस तरह से। ठीक है, अब अपन ने यहाँ लिखा कि आ, जो स्टैंड बनेगा, मतलब जो स्टैंड बनने का डायरेक्शन होता है ना न्यू स्टैंड का, अपन पेरेंटल स्टैंड की बात नहीं कर रहे हैं, न्यू स्टैंड की बात कर रहे हैं, तो ऑलवेज फाइव स्टैंड से ही शुरू होता है और थ्री पर ख़त्म हो जाता है। अब लेकिन यहाँ तो नीचे क्या दे रखा है, यहाँ फाइव दे रखा है, और लेकिन तो यहाँ से तो बनेगा नहीं क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री होता है, तो ऑलवेज यह इस साइड से बनेगा ये। ठीक है, तो इसका फाइव एंड कहाँ पर आएगा, यहाँ पर। ठीक, ये चीज़ें यहाँ पर आपको क्लियर होनी चाहिए कि पेरेंटल डीएनए में तो जो होता है फाइव टू थ्री वाला जो सीक्वेंस है उस पर डीएनए बनना स्टार्ट होता है, लेकिन जब न्यू डीएनए बनता है वो फाइव, उसका डायरेक्शन होता है कैसा, फाइव टू थ्री एंड। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई यहाँ पर, मतलब न्यू स्टैंड फाइव एंड से ही स्टार्ट होता है बनना। अब पहले स्पेसिफिक इनिशिएटर प्रोटीन है जो ओ आर आई जो साइट होती है will recognize the ORI site which is Y shape fork of and replication of DNA is start. अब क्या करती है जो ओ आर आई साइट है, वो स्पेसिफिक प्रोटीन होता है, मतलब साइट होती है ये, इसको रिकॉग्नाइज करती है स्पेसिफिक प्रोटीन वाली साइट को, और वहाँ से ये डीएनए का जो न्यू स्ट्रैंड है उसको बनाना स्टार्ट या हाँ बनाना ही स्टार्ट है या रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए स्टार्ट हो जाता है। Replication of DNA is the work of DNA polymerase enzyme third. और जो रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए हो रहा है इस पर काम कौन कर रहा है? डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम थर्ड, जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? रेप्लिकेशन करवाने के लिए। ठीक है, अब DNA polymerase third new strand को तो फॉर्म कर देता है, बट यहाँ एक प्रॉब्लम आ जाती है। क्या प्रॉब्लम आ गई यहाँ पर कि लिमिटेशंस होती हैं इसकी, किसकी? डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम है थर्ड, इसकी भी कुछ लिमिटेशंस हैं। ये एंजाइम एक्सटेंड और एलोंगेट तो कर सकता है, है ना, प्रीवियसली प्री न्यूक्लियोटाइड चैन को, बट क्या करता है ये न्यू न्यूक्लियोटाइड चैन को फॉर्म करना स्टार्ट नहीं कर सकता। इनका क्या कहने का मतलब है कि ये जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम थर्ड है ना, ये क्या करता है, एक्सटेंड तो कर सकता है ये एंजाइम, एलोंगेट भी कर सकता है उस न्यूक्लियोटाइड चैन को जो यहाँ बन रही है, बट न्यू न्यूक्लियोटाइड को चैन को फॉर्म नहीं कर सकता। मतलब जो पहले से यहाँ पर है इनको लंबा तो कर सकता है, मतलब बड़ा कर सकता है इस स्ट्रैंड को, बट न्यू न्यूक्लियोटाइड इसमें नहीं बना सकता चैन। मीन्स कोई डीएनए न्यूक्लियोटाइड चैन है उसको ये लंबा कर देगा, बट कहाँ से न्यू स्ट्रैंड की फॉर्मेशन नहीं कर सकता कहीं से भी। मीन्स पहले से प्रेजेंट डीएनए के स्ट्रैंड को ये एलोंगेट तो कर सकता है, लंबा कर सकता है, पर न्यू डीएनए नहीं बना सकता। कौन? Polymerase enzyme third. So now here RNA priming का रोल स्टार्ट हो जाता है। ये मैंने आपको बताया था ना, प्राइमेज एंजाइम है जो आरएनए की प्राइमिंग करता है। इस आरएनए प्राइमिंग का यहाँ पर जो है क्या स्टार्ट हो जाता है, रोल स्टार्ट हो जाता है आरएनए प्राइमिंग का। ये क्या करता है आरएनए प्राइमिंग एंजाइम, यहाँ पर आरएनए प्राइमिंग एंजाइम यहाँ पर जो है अपना रोल स्टार्ट करता है। देन here one enzyme है RNA primase which can initiate the new nucleotide. मतलब जो आरएनए प्राइमेज एंजाइम है इसका फंक्शन होता है ये न्यू जो है न्यूक्लियोटाइड की चेन को फॉर्म कर सकता है और न्यू न्यूक्लियोटाइड चेन जो है बन जाती है। वो राइबो न्यूक्लियोटाइड चेन भी हो सकती है क्योंकि आरएनए कर रहा है यहाँ पर, तो अपन ये तो कह ही नहीं सकते कि वो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड ही होंगे, है ना। इनिशिएट कर रहा है कौन? आरएनए प्राइमेज। तो आरएनए प्राइमेज कर रहा है तो वो चेन राइबो न्यूक्लियोटाइड चेन भी हो सकती है। सो ड्यूरिंग आरएनए प्राइमिंग सबसे पहले क्या होगा, ये पेरेंटल डीएनए के स्टैंड थ्री एंड पर in presence of RNA polymerase यहाँ एक फोर टू ट्वेल्व न्यूक्लियोटाइड की चेन बना देता है।
ठीक है, कौन? RNA primase. Means RNA nucleotide या जो है अपन कह सकते हैं सिंगल स्ट्रैंड राइबोन्यूक्लियोटाइड चेन यहाँ पर जोड़ दी जाती है। ठीक है, अब आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम क्या करेगा? अगर आरएनए प्राइमेज न्यूक्लियोटाइड की चेन जोड़ दी जाए तो now polymerase इसको एक्सटेंड कर देगा, लंबा कर देगा, है ना। एक्सटेंड तो कर सकता है क्योंकि उसका ये फंक्शन है, बट न्यू स्ट्रैंड यहाँ पर नहीं बना सकता। ऐसे ही फाइव एंड पर भी आरएनए प्राइमेज एंजाइम न्यू जो है स्मॉल न्यूक्लियोटाइड की चेन जो है जुड़ जाती है और डीएनए पॉलीमरेज इसको लॉन्ग या एक्सटेंड कर देता है। ठीक है, ये बात समझ में आ गई ना। मतलब इनका कहना है कि जो आरएनए पॉलीमरेज थर्ड एंजाइम है इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, ये न्यू न्यूक्लियोटाइड चेन को फॉर्म नहीं कर सकता बट उसको एक्सटेंड कर सकता है या लॉन्ग कर सकता है। अब न्यू तो फॉर्म होना है स्टैंड, तो फिर यहाँ पर आ गया कौन? आरएनए प्राइमेज एंजाइम। इसने कहा मैं न्यूक्लियोटाइड चेन को क्या कर देता हूँ, न्यू न्यूक्लियोटाइड चेन यहाँ पर बना दे देता हूँ भाई। ठीक है, तो आरएनए प्राइमेज ने राइबो न्यूक्लियोट हो सकता है वो राइबो न्यूक्लियोटाइड की भी हो क्योंकि आरएनए है यहाँ पर, है ना, तो वो न्यू न्यूक्लियोटाइड की चेन को यहाँ पर फॉर्म कर देता है और डीएनए पॉलीमरेज अपना काम कर देता है, उसको एक्सटेंड या लॉन्ग कर देता है। ठीक है, ये आपको ठीक है। अब what is priming अगर कोई पूछता है तो priming is the process in which कहना चाहिए which what a small nucleotide chain which is called DNA primer. RNA polymerase जो है प्राइमेज है, so that DNA polymerase third elongated can elongate it. मतलब आपके पास क्वेश्चन आता है कि what is priming, priming क्या है, तो आप बोलेंगे कि प्राइमिंग वो प्रोसेस है जिसमें स्मॉल न्यूक्लियोटाइड की चेन बनाता है कौन, आरएनए प्राइमरेज जिसको अपन कहते हैं, और ये अटैच कर देता है फाइव एंड पर। फिर क्या करता है, डीएनए पॉलीमरेज थर्ड एंजाइम इसको एक्सटेंड या लॉन्ग कर सकता है, एलोंगेट कर सकता है। अब आती है बेस पेयर की बारी, मीन्स जो न्यू न्यूक्लियोटाइड की चेन जोड़ते जा, जा रहे हैं अपन, this work can be done by the DNA polymerase third, है ना, ये अपन ने यहाँ पर देखा था अभी। Now replication के लिए अपने को ये भी तो पता होना चाहिए, अपन ने अभी पढ़ा था कि एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और एनर्जी प्रोवाइड कौन करता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड, मैंने बताया था ना अभी सेंट्रल डॉगमा के उससे, ठीक है ना। तो इसके पहले यहाँ एक और काम कंपलसरी है अपने लिए, एक्टिवेशन करना। अभी एक्टिवेशन वाला एंजाइम तो अपना रह गया, तो एक्टिवेशन करना कंपलसरी है। तो अब because side में एक्टिवेशन ऑफ डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड का प्रोसेस भी चलता रहता है जब ये डीएनए फॉर्म होता है, कहाँ, साइटोप्लाज्म के अंदर। इन साइटोप्लाज्म मोनोफॉस्फेट हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको समझाना पड़ेगा मुझे आपको, ये मैं यहाँ से हटा रही हूँ। जो मोनोफॉस्फेट्स हैं जैसे डी एम पी, Sorry D A M P, D A M P, D T M P, D C M P और D G M P. Sequence कुछ भी ले सकते हैं अपन, है ना। यहाँ पर मैं सीधा जी भी ले सकती थी, इसको अपन को चेंज करना पड़ेगा यूरेसिल का, इसलिए अपन यहाँ पर नीचे ले लेते हैं टी को, ठीक है। अब ये क्या है, मोनोफॉस्फेट्स हैं। इन साइटोप्लाज्म में, साइटोप्लाज्म के अंदर जो है सब मोनोफॉस्फेट प्रेजेंट हैं, तो ये मोनोफॉस्फेट अपन यहाँ पर डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाते हैं। कैसे, डीऑक्सीराइबोज, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, इनके फुल फॉर्म बता रही हूँ मैं, डीऑक्सीराइबोज, ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट, है ना, और डीऑक्सीराइबोज, साइटोसिन मोनोफॉस्फेट और साइटोडिन मोनोफॉस्फेट, साइटिडिन और डीऑक्सीराइबोज जो है क्या हो गया, थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट, ठीक है। ये इनके फुल फॉर्म हो गए यहाँ पर। सो, ये जो अपने मोनोफॉस्फेट हैं इनको अपन H three P O four की प्रेजेंस में डाइफॉस्फेट में यहाँ पर इनको कन्वर्ट कर देते हैं। तो डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट करेंगे तो D A D P D G D P D C D P और डी टी डी पी, मतलब ये अपन ने डाइफॉस्फेट में इनको कन्वर्ट कर दिया। अब डाइफॉस्फेट में इनको कन्वर्ट किया है तो अब डाइफॉस्फेट को अपन यहाँ पर इनको फिर से H three P O four की प्रेजेंस में जो है किसमें कन्वर्ट कराएँगे, ट्राईफॉस्फेट में यहाँ पर कन्वर्ट करवा देंगे। तो क्या हो जाएगा, D A T P D C G T P D C T P और डी टी पी पी। अब ये तो अपन ने यहाँ देख लिया, ठीक है। अब जैसे मैंने कहा आपसे कि ये ट्राइफॉस में कन्वर्ट, ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्टेड हो गए और ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो गए, तो ये कौन से मॉलिक्यूल्स बन गए यहाँ पर, एनर्जी कंटेनिंग मॉलिक्यूल्स हैं। अब सपोज करें हियर एडिनिन कहाँ पर है, एडिनिन यहाँ पर एडिनिन है, तो इसके सामने न्यू स्टैंड पर क्या आएगा, न्यू स्टैंड पर इसके सामने आएगा क्या, थाइमिन आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर थाइमिन यदि आता है तो थाइमिन के बाद अपन देखते हैं यहाँ पर, तो क्या बोलेंगे अपन यहाँ पर, ये क्या आ गया यहाँ पर, A sorry D T T P, है ना, ये इसके सामने आ जाता है। चलो ठीक है, अब मोनोफॉस्फेट है यहाँ पर, ट्राइफॉस्फेट वापस से कन्वर्ट हो जाते हैं किसमें, मोनोफॉस्फेट में, एंड जो एनर्जी है वो रिलीज कर देते हैं। और जो एनर्जी रिलीज हो रही है वो एनर्जी यहाँ पर काम आती है। अब अपन ने देखा है एनर्जी रिलीज हो रही है और यही एनर्जी यहाँ पर काम आती है। मतलब जब जो ट्राइफॉस्फेट है ना, वो वापस मोनोफॉस्फेट में कन्वर्ट होते हैं और उनसे जो एनर्जी रिलीज होती है वो एनर्जी जो है न्यूक्लियोटाइड के जो बॉन्ड हैं उन न्यूक्लियोटाइड के बॉन्ड को बनाने में काम आती है, ठीक है ना। मीन्स फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड है जो एक न्यूक्लियोटाइड से दूसरे न्यूक्लियोटाइड के बिटवीन में जो बॉन्ड बनने के लिए इस एनर्जी की नीड होती है, ठीक है ना। अब ट्राइफॉस्फेट प्रोवाइड करते हैं, आ, जो है, जो कौन प्रोवाइड करता है इनको, ट्राइफॉस्फेट प्रोवाइड करते हैं। नाउ जैसे अपन ने एक्टिवेशन के टाइम पर देखा था, जो फॉस्फोराइलेज एंजाइम है ये क्या करता है, ये मोनोफॉस्फेट से ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट करता है। सिमिलर ऐसे ही ट्राइफॉस्फेट से मोनोफॉस्फेट में कन्वर्ट करने के लिए एक एंजाइम और यहाँ पर वर्क कर रहा है, वो है पायरोफॉस्फेटेज। पायरोफॉस्फेटेज एंजाइम है, इसकी प्रेजेंस में ये मोनोफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाते हैं और मोनोफॉस्फेट प्रोवाइड करते हैं energy at the time of DNA elongation, ठीक है। ये तो हो गया अपना, एनर्जी भी मिल गई भाई इनको, है ना, और डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, सॉरी फॉस्फोराइलेशन राइलेज जो एंजाइम है इसका भी अपन ने यहाँ पर फंक्शन देख लिया। नाउ न्यू डीएनए बनना स्टार्ट हो जाता है क्योंकि एनर्जी मिल गई। अब देखते हैं अपन दोनों स्टैंड पर दो डीएनए बन रहे हैं, दोनों पेरेंटल स्टैंड के एंटी पैरेलल में, ठीक है। अब डीएनए पॉलीमरेज यहाँ पर टू एंड्स पर एप्लीकेशन हो रहा है और यदि दोनों एंड पर साइड बाय साइड रेप्लिकेशन होगा, एलोंगेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स होगा, तो ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा। एक्सपेंसिव हो जाएगा मतलब दोनों को ही एक साथ एनर्जी चाहिए, किसको प्रोवाइड करेगा, इसको करेगा कि इसको करेगा, दोनों को ही बराबर से चाहिए, है ना, प्रोसेस हो जाएगा। अब सेल के लिए ये तो बहुत ज़्यादा भारी पड़ जाएगा, वो सेल कहेगी मैं इतनी एनर्जी कहाँ से लाऊं। तो क्या करेंगे, क्या होता है यहाँ पर कि जो डीएनए का एक डीएनए टेम्पलेट पर तो कंटिन्यूअस बन जाता है जो है स्टैंड, और दूसरे पर डिसकंटिन्यू जो है यहाँ पर एप्लीकेशन होता है, स्टैंड डिसकंटिन्यू बनता है, ठीक है। समझ में आ गई ना बात भाई, दोनों के लिए उसको कंटिन्यू यदि रेप्लिकेशन का प्रोसेस चले तो सेल के पास तो इतनी एनर्जी नहीं बचती कि वो इतनी एनर्जी प्रोवाइड कर पाए इनको, उसके लिए तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा। तो क्या करते हैं, डीएनए के वन स्टैंड पर टेम्पलेट पर तो कंटिन्यू चलता है और दूसरे पर डिसकंटिन्यूअस चलता है, जिससे ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं हो और नीड भी नहीं हो। नाउ क्वेश्चन आता है कि कंटिन्यू कहाँ कंटिन्यू होगा, और कहाँ पर डिसकंटिन्यूअस होगा, तो इससे क्या इफेक्ट होगा और आगे जाकर, तो आंसर आता है जिस स्टैंड पर कंटिन्यूअस रेप्लिकेशन हो रहा है, मतलब रेप्लिकेशन इस तरह से कंटिन्यू मैं आपको दिखाऊं, जैसे ये डीएनए है और या इस तरह से भी ले लेते हैं बिना स्टैंड बनाए भी, ये तो कंटिन्यू हो रहा है और एक इस तरह से हो रहा है, इस तरह से डिसकंटिन्यू हो रहा है। तो जिस स्टैंड पर कंटिन्यू रेप्लिकेशन होता है उससे उस पर तो रेप्लिकेशन फास्ट होता है, और जिस पर डिसकंटिन्यू होता है उस पर रेप्लिकेशन स्लो होता है, क्योंकि बार बार रुक कर हो रहा है, बार बार प्राइम आरएनए प्राइमिंग चाहिए पड़ेगा, बार बार यहाँ पर फिर थोड़ा सा डीएनए स्टैंड बनेगा, फिर टूट जाएगा, रुक जाएगी प्रोसेस, फिर बनेगा। इस तरह से इसमें स्लो प्रोसेस होता है। और जिस पर कंटिन्यू सिंथेसाइज होता है strand, it is called leading strand, है ना, लीडिंग स्टैंड, और इसको अपन बोलते हैं लैगिंग स्टैंड, ठीक है। ये दो जो है जिस पर कंटिन्यूअस रेप्लिकेशन होता है उसको तो अपन बोलते हैं लीडिंग स्टैंड्स, और दूसरे को डिसकंटिन्यू वाले को बोलते हैं लैगिंग स्टैंड। अब ठीक है, ये तो हो गई अपनी बात कि भाई कंटिन्यू और डिसकंटिन्यू हो रहा है। अब आप पूछेंगे कि मैम किस पर कंटिन्यू होगा और किस पर डिसकंटिन्यू होगा, हमें ये भी तो पता होना चाहिए। हम किस पर बनाएंगे कंटिन्यू, इस पर भी बना सकते हैं, इस पर भी बना सकते हैं, और डिसकंटिन्यू इस पर भी बना सकते हैं, इस पर भी बना सकते हैं। तो हम कैसे ये आइडेंटिफाई करेंगे कि डिसकंटिन्यू स्टैंड किस पर बनेगा और कंटिन्यू स्टैंड किस पर बनेगा, है ना। तो आ, इस क्वेश्चन का आंसर भी अपने पास है। जहाँ से फोर्क शेप बनना स्टार्ट होती है उस स्टैंड पर तो डिसकंटिन्यूअस होता है और अदर पर कंटिन्यूअस रेप्लिकेशन होता है। इस पर अपन देखें कि जो है ओनली जिस आप जिस पर कंटिन्यूअस हो रहा है उस पर तो ओनली वन टाइम प्राइमिंग हो रही है, है ना। ये जो प्राइमिंग होगी यहाँ पर वन टाइम ही तो होगी, और इन पर बार बार होगी, एक फिर इधर फिर इधर, जितने बनते जाएंगे उतनी बार, जितनी बार न्यू स्टैंड बनेगा, मतलब एक स्टैंड बना फिर ये डिसकंटिन्यू हो गया, रुक गया, फिर दूसरा बनेगा तो फिर प्राइमिंग होगी, फिर तीसरा बनेगा तो फिर प्राइमिंग होगी। इस तरह से इनमें प्राइमिंग बार बार होती है, मोर देन वन टाइम होती है। क्यों? क्योंकि ये डिसकंटिन्यूअस स्टैंड होता है, तो प्राइमिंग जो है बार बार हो रही किस पर, जो लैगिंग स्टैंड है उस पर priming more than one time होती है। क्यों? क्योंकि जो स्मॉल स्मॉल डीएनए बन रहे हैं, सेगमेंट्स बन रहे हैं, और इन सेगमेंट्स को अपन क्या बोलते हैं, क्या बोलेंगे इन सेगमेंट्स को, ओकाजाकी सेगमेंट्स कहते हैं, ठीक है, ओकाजाकी सेगमेंट्स कहते हैं। लैगिंग स्टैंड है ये, है ना, लैगिंग स्टैंड। और इन जो लैगिंग स्टैंड पर जो सेगमेंट्स हैं, इन सेगमेंट्स को अपन ओकाजाकी सेगमेंट्स कहते हैं। मैं यहाँ क्लियर नेम लिख देती हूँ, यहाँ लिख देती हूँ, ये बनाया अपन ने ओकाजाकी सेगमेंट्स। और ये मैंने क्यों बोला ओकाजाकी सेगमेंट्स, कुछ तो इनका होगा ना हिस्ट्री। तो एक जापानीज साइंटिस्ट थे ओकाजाकी, जिनका नेम था, उन्होंने ही इन स्टैंड को आइडेंटिफाई किया था, इसीलिए उनके नेम पर ही इन सेगमेंट्स को ओकाजाकी सेगमेंट्स कहा जाता है। ठीक है, तो ये भी यहाँ पर क्लियर हो गया, ओकाजाकी सेगमेंट्स बन रहे थे। अब ओकाजाकी सेगमेंट की लेंथ कितनी होती है इनमें, है ना, तो ओकाजाकी सेगमेंट्स प्रोकैरियोटिक सेल में इनकी length one thousand to, uh, two, two thousand base pair होती है, सॉरी न्यूक्लियोटाइड, और यूकैरियोटिक में सौ से, हंड्रेड से टू हंड्रेड न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग होता है, मीन्स स्टार्ट होता है। अब आता है, अ, अपन देखें कि यहाँ पर नाउ, अम, बोथ स्टैंड बना दिए अपन ने डीएनए पॉलीमरेज ने। अब ये डीएनए पॉलीमरेज कह रहा है थर्ड, भाई मैंने रेप्लिकेशन कंप्लीट कर दिया है, डीएनए, अ, मैंने अपने दोनों स्टैंड बना दिए हैं, अब आप अपना अपना काम करो। सेकंड और थर्ड पॉलीमरेज को कह रहा है, तो सेकंड और थर्ड पॉलीमरेज का फंक्शन क्या है अपन ने ऑलरेडी लिख रखा है यहाँ पर कि जो सेकंड है ये तो पहले रिपेयरिंग करता है, उसकी रिपेयरिंग करता है मीन्स जो सीक्वेंस है डीएनए पर उसको ये करेगा। अब ये कहेगा मैं सीक्वेंस कह रहे कैसे करूं, इन पर तो बॉन्ड बनेगा ही नहीं, इन पर तो आरएनए प्राइमर प्रेजेंट है। तो यहाँ पर एक और जो है एंजाइम अपना आता है डीएनए लाइगेज, इसको बुलाएँगे और ये क्या करेगा, इन जो प्राइमर्स हैं इनको हटाकर यहाँ पर इन सेगमेंट्स को आपस में ज्वाइंट करेगा। It means इसका फंक्शन क्या हुआ डीएनए लाइगेज का, ज्वाइनिंग ऑफ ओकाजाकी सेगमेंट्स। इन सेगमेंट्स को ये ज्वाइन करेगा, मतलब आपस में ज्वाइंट कर देगा, जोड़ने का काम करेगा इन फ्रेगमेंट्स को। और इन फ्रेगमेंट्स को जोड़ने के बाद फिर इनको अपन देखेंगे तो ये, अ, जो है यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड बनना इनके बीच में स्टार्ट हो जाएँगे। अपन यहाँ देखते हैं, जैसे यहाँ पर है दो स्टैंड बन गए हैं, है ना, दोनों स्टैंड के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड बनना स्टार्ट हो जाएँगे और हाइड्रोजन बॉन्ड बनना स्टार्ट होंगे और इन पर सीक्वेंस भी बनता जाएगा ए टी, है ना, इस तरह से T A ji C C जी, ये सेगमेंट इन पर बनना स्टार्ट हो जाएँगे दोनों पर, ठीक है ना। Five and three and three and five and five and three and three and five and.
अब ये जो है लाइगेज एंजाइम ने भी अपना यहाँ पर सभी एंजाइम्स ने अपने अपने काम करके इस जो है डीएनए के रेप्लिकेशन के प्रोसेस को कंप्लीट कर दिया है। इस प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं? Semi conservative replication. So now here is completed replication of DNA या डीएनए रेप्लिकेशन। अब स्टूडेंट्स आपको वैसे I think समझ में आ गया होगा सब कुछ बहुत अच्छे से कि मैंने सभी एंजाइम्स के यहाँ फंक्शन आपको एक एक करके सारे एप्लीकेशन में अपन ने इंक्लूड कर लिए और सभी एंजाइम्स यहाँ पर इंक्लूड हो गए और I think आप लोगों को समझ में आ भी गए होंगे। फिर भी मैं एक बार ये जो एंजाइम्स हैं ये ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं इसमें कि डीएनए पॉलीमरेज यूकैरियोटिक में थ्री टाइप्स के होते हैं। पॉलीमरेज थर्ड रेप्लिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, polymerase second replication after replication उसकी रिपेयरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और जो फर्स्ट है पॉलीमरेज ये प्रूफ रीडिंग एंड रिपेयरिंग में दोनों में हेल्प करता है। ठीक है ना, ठीक है। अब नेक्स्ट अपना एंजाइम है यहाँ पर हेलिकेज, जो हाइड्रोजन रेप्लिकेशन से पहले क्या होगा, जो इनके बॉन्ड हैं वो इनकी ब्रेक डाउन करना कंपलसरी है, तभी तो ये स्टैंड फॉर्म होगा सिंगल। तो जो हेलिकेज एंजाइम है ये हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक करने में अपना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। टोपोआइसोमरेज, अब डीएनए का अपने पढ़ा था कि जो डीएनए है इसका नेचर होता है कॉइलिंग टेंशन, मतलब ये वापस से कॉइल्ड हो जाता है जैसे ये सिंगल स्ट्रैंड में कन्वर्ट हो करता है कौन, ये हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ता है हेलिकेज एंजाइम। तो यहाँ पर एक एंजाइम वर्क करता है टोपोआइसोमरेज, ये इसकी टेंशन वापस से नहीं आने देता, टेंशन को रिलीज कर देता है, जिससे सिंगल स्ट्रैंड यहाँ पर फॉर्म हो जाता है। फिर अपन ने पढ़ा था कि जो है सिंगल स्टैंडिंग स्टेबलाइजिंग प्रोटीन है, ये यहाँ पर इसके साथ साथ सिंगल स्ट्रैंड के साथ बाइंड करते हैं, जिससे कि जो न्यूक्लिएजेज एंजाइम है वो इन सिंगल स्ट्रैंड डीएनए को डाइजेस्ट नहीं कर पाता। ये फंक्शन हो गया अपना। अब आता है अपना फॉस्फोराइलेज। फॉस्फोराइलेज एंजाइम है ये एक्टिवेशन में हेल्प करता है, मतलब जो एनर्जी जो प्रोवाइड करने का काम है। प्राइमेज, प्राइमेज जो न्यू डीएनए बन रहा है बार बार, ये प्राइमेज यहाँ पर आता है, तब डीएनए की जो है बार बार डीएनए का स्ट्रैंड बनता है, फिर प्राइमर आता है, जुड़ता है, फिर डीएनए का स्ट्रैंड फॉर्म होता है। तो इस तरह से ये आरएनए की प्राइमिंग में हेल्प करता है। DNA ligase, DNA ligase enzyme अपने को मालूम है कि जो अपन ने ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स यहाँ पर पढ़े हैं, सेगमेंट्स या फ्रेगमेंट्स अपन कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हैं, है ना। ये जो फ्रेगमेंट्स हैं इन फ्रेगमेंट्स को आपस में जॉइंट करने का काम किसका होता है, इस लाइगेज एंजाइम का होता है। और लाइगेज एंजाइम जब इन फ्रेगमेंट्स को आपस में कनेक्ट कर देता है, जोड़ देता है, तो इसके बाद जो है जो बाइंड कर देगा तो यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड जो है बनना स्टार्ट हो जाते हैं। और इन हाइड्रोजन बॉन्ड के बिटवीन में अपने को पता है किन किन के बिटवीन में, एडिनोसिन थाइमिन, साइटोसिन, ग्वानिन, इस तरह का सीक्वेंस भी बनता जाता है। साथ साथ में इस तरह से फाइनली टू डीएनए स्ट्रैंड यहाँ पर फॉर्म हो जाते हैं। इसमें एक पेरेंटल होता है और दूसरा न्यूली सिंथेसाइज डीएनए स्ट्रैंड यहाँ पर होता है, जिसको अपन बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन, है ना, जो है ऑफ डीएनए। हियर अपना डीएनए जो है रेप्लिकेशन कंप्लीट हो गया। Thank you.